Mesh Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि 19 March 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 19 March 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है षष्ठी, नक्षत्र है कृतिका, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है शुक्रवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है छह बज के सत्ताईस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छह बज के इकतीस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है बारह घंटे चार मिनट छत्तीस सेकंड का। महीना है फाल्गुन। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है बारह बज के पाँच मिनट पीएम से बारह बज के पचास मिनट पीएम तक। अशुभ समय शुरू होता है आठ बज के इक्यावन मिनट एएम से नौ बज के चालीस मिनट एएम तक। राहु काल शुरू होता है दस बज के अंठावन मिनट एएम से बारह बज के उनतीस मिनट पीएम तक। दिशा शूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो मित्रों, ये था आपके आने वाले समय का पंचांग। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से मुलाकात करते हैं तो आप दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। आने वाले समय में यदि आप मुलाकात करते हैं तो आप दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा रोमांचक होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक व्यापारी हैं, कारोबारी हैं, तो आने वाले समय में अपने व्यापार, अपने कारोबार के क्षेत्र में समय के दुरुपयोग से आपको बचना होगा।
क्योंकि आने वाले समय में यदि आप अपने व्यापार के क्षेत्र में कोई भी जल्दीबाजी करते हैं तो आने वाले समय में आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी जातक छात्र है, विद्यार्थी है, तो आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई, आपकी शिक्षा के क्षेत्र में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आने वाले समय में यदि आप अपने पढ़ाई लिखाई के कारण अपने घर से बाहर जाना चाहते हैं तो आने वाले समय में इस काम को करने में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है सात यानी कि सेवन। आपके लिए भाग्यशाली रंग है सिल्वर और सफेद। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको दूध या जल में केसर डालकर उसका सेवन करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें ताकि बाकी लोग भी इस वीडियो को देखें एवं अपने आने वाले समय को बेहतर और शानदार बना सकें। धन्यवाद।